Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज का ये video उन महिलाओं के लिए है जो चाहती हैं कि उनकी normal delivery ही हो, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा टिप्स बताने वाली हूँ, जब आप labour room में जाते हैं और वो टिप्स अगर आप फॉलो करते हैं तो पाँच मिनट के अंदर ही आपकी delivery हो जाएगी, यानी कि delivery में कम से कम समय लगेगा और आपको दर्द भी कम सहन करना पड़ेगा। तो जानने के लिए video में एंड तक बने रहे और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब आपको हल्के हल्के लेबर पेन होने स्टार्ट हो जाते हैं या वाटर लीकेज हो जाता है या फिर ब्लीडिंग हो जाती है, तो ऐसे में आप तुरंत ही डॉक्टर के पास जाते हैं, हॉस्पिटल जाते हैं, तो आपको वार्ड में लिटा दिया जाता है और आपके 10 सेंटीमीटर तक बच्चेदानी का मुंह खुलने का इंतज़ार किया जाता है। और जैसे ही बच्चेदानी का मुंह 10 सेंटीमीटर तक खुल जाता है तब आपको labour room में लेकर जाया जाता है। labour room में जाते ही आपको जितनी बार भी पेन आते हैं, कॉन्ट्रैक्शन आते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको आपके पैरों को फोल्ड करके रखना है, आपको अपने पैरों को पेट से चिपकाना है और जैसे ही आपको पेन आते हैं तेज़ी से, वैसे ही आपको पुश करना है। आपको ऐसे पुश करना है जैसे आपको प्रेगनेंसी के टाइम पर कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज हो जाती है। जब आप स्टूल पास करने के लिए ज़ोर से दम लगाते हैं, उसी तरीके से आपको दम लगाने हैं, आपको पुश करना है और आपको ध्यान इस बात पर देना है कि आपको नाक से सांस लेनी है और मुंह से छोड़नी है। गहरी गहरी सांसें नहीं लेनी है, हल्की हल्की सांसें उस टाइम पर आपको लेनी है। नाक से लीजिए और मुंह से छोड़ दीजिए। जब भी आपको पेन आते हैं तो आपको शांत नहीं लेटना है, दोनों पैरों को पेट से चिपकाकर जोर से पुश करना है। तो अगर आप सही तरीके से पुश करती हैं तो दो से तीन बार में ही आपका बेबी बाहर आ जाएगा, आपकी delivery भी जल्दी होगी और आपको बार-बार ज़्यादा दर्द भी नहीं सहना पड़ेगा। गलत तरीके से अगर आप पुश करती हैं तो delivery में और भी ज़्यादा मुश्किलें आती हैं, आपकी delivery में बहुत ज़्यादा देरी भी लगते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया है आपको बिल्कुल वैसा ही करना है, आपकी delivery आसानी से हो जाएगी और आपको दर्द भी कम सहन करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, आज के video में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।